हाय एवरीवन, स्वागत है आपका सुषमा का तड़का में। बचे हुए चिकन करी से बहुत ही शानदार चिकन बिरयानी की रेसिपी लेके आई हूँ, जो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी और स्वाद में कोई भी कमी नहीं होगी। जिनको बिरयानी बनाने का काम बहुत ही मुश्किल लगती है ना, उनके लिए बहुत ही ईजी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। इसके लिए ले लिया है मैंने चावल, दो ग्लास मैंने चावल लिया है। मेजरमेंट के लिए मैं ग्लास यूज़ कर रही हूँ और उस चावल को मैंने बहुत अच्छे से धो के रख दिया है। अब इधर एक कुकर गरम कर लेती हूँ। मैं कुकर में पहले चावल बनाऊँगी। कुकर मैंने गरम कर लिया, उसमें ऐड किया मैंने एक चम्मच घी और दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। उसे मैं गर्म होने देती हूँ। अब यहीं पे ऐड करूँगी मैं सारे खड़े गरम मसाले को। इसमें ऐड किया मैंने एक चक्र फूल, तीन से चार तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो टुकड़े दालचीनी के, दो हरी इलायची, दो से तीन हरी इलायची, उसको कूट दे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहीं पे मैं ऐड करूँगी चार से पाँच लौंग। चटकने देती हूँ। सारे चावल को मैं इसमें ऐड कर दूँगी, उसे अच्छे से एक बार चला दूँगी। स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी। अब इसमें मैं पानी ऐड करके कुकर का ढक्कन लगा दूँगी। मैंने दो ग्लास चावल लिया है तो उसमें मैं तीन ग्लास में पानी ऐड करूँगी। अच्छे से मिला देती हूँ और कुकर का ढक्कन बंद करके उसे एक सीटी आने तक पकने दूँगी। मैंने कुकर का ढक्कन बंद कर दिया है। एक सीटी आ गई, उसे फटाफट से खोल लेंगे और उसे बड़े बर्तन में फैला दूँगी ताकि चावल ओवर कुक ना हो और चावल एक दूसरे में चिपके ना। तो मैंने बड़े बर्तन में उसे फैला दिया है चावल को। आप देख सकते हैं चावल के दाने बहुत ही खिले खिले बने हैं। अब यहीं पे मैंने एक आलू को कट किया है। साथ साथ मैं गैस पे कढ़ाई गरम करूँगी, उसमें ऐड करूँगी दो से तीन चम्मच ऑयल। रिफाइंड ऑयल मैं यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो वहाँ घी भी डाल सकते हैं। और सारे आलू को मैं उसमें अच्छे से फैला दूँगी। उसके ऊपर मैंने चावल का एक लेयर लगा दिया है। अच्छे से चावल का लेयर फैला दूँगी। अब यहीं पे मैं बची हुई चिकन का लेयर लगा दूँगी। बहुत अच्छे से चिकन को भी मैं फैला दे रही हूँ। अब यहीं पे रेस्ट जो चावल बची है ना, उसका मैं बहुत अच्छे से लेयर लगा दूँगी, बिल्कुल परफेक्ट। अब यहीं पे एक चम्मच में घी ऐड करूँगी। अच्छे से चारों तरफ फैला देती हूँ। अब इसमें ऐड करूँगी एक ग्लास दूध। दूध से चावल भी बहुत अच्छे से पक जाएगी और बिरयानी नीचे से जलेगी नहीं। दूध की क्वांटिटी आप हाफ भी कर सकते हैं अगर चावल आपकी पक चुकी है तो। अब यहीं पे मैं ऐड करूँगी food colour. आप चाहे तो दूध में केसर डाल के थोड़ी देर फूलने दें और उसके बाद उस दूध का यूज़ करें। मैं यहाँ केसर नहीं यूज़ कर रही इसलिए मैंने food colour डाला है। अब यहीं पे मैं ऐड करूँगी rose water और kevda water, दो दो बूंद।
इससे इसकी खुशबू बहुत बढ़ जाती है। अब बस यहीं पे मैं गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दूँगी और इसे 15 से 20 मिनट तक लो फ्लेम पे ढक के पकने दूँगी। चावल भी अच्छे से पक जाएगी और बिरयानी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। अब इस, इससे गैस बाहर ना आए, इसके लिए मैं उसमें आटा तो अच्छे से गूँथ लिया था, उसे मैं उसे चिपका के उसे कवर कर देती हूँ। पंद्रह से बीस मिनट तक उसको स्टीम होने देती हूँ। तब तक इधर बाकी तैयारी कर लेती हूँ। प्याज को बहुत बारीक चॉप कर लिया है। तेल में उसे गोल्डन ब्राउन भून लूँगी। अच्छे से उसे डाल के चला चला के भून ले। बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब इसे किचन टॉवल में मैं निकाल लेती हूँ। उधर बिरयानी को पकते हुए भी पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। बिरयानी भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब यहीं पे सारे प्याज को स्प्रिंकल कर दें। मेरे बच्चे नहीं पसंद करते इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ, उसे साइड में रख देती हूँ। बिल्कुल रेडी हो चुकी है चिकन बिरयानी। आप इसे रायते के साथ सर्व करें, ये सबको ज़रूर पसंद आएगी। मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि स्वाद में भी कोई कमी नहीं होनी चाहिए और कुकिंग का मेथड भी बहुत ही इजी होना चाहिए। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मुझे लाइक करें और कमेंट करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.